हेई इट्स मी डॉक्टर शिपक मारियादप आज के विसेस टॉपिक में हम देब गुरु ब्रेश्पती के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं देब गुरु ब्रेश्पती कौन सी भावों में अच्छे फॉल देते हैं तो माइडियर फ्रेंड पहले देब गुरु ब्रेश्पती है क्या तो यह देब गुरु ब्रेश्पती अंगीरा जिशी का पुत्र सुरूपा नाम का पत्नी से जन्मा हुआ था देव गुरु ब्रेशपती देवताओ का गुरु माना गया था और इंद्र को भी फराजित कर चुके थे देव गुरु ब्रेशपती जो देवताओ को गुरु माना जाता है ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह माना भी जाता है लेकिन जोती सास्त्र में देव गुरु ब्रेशपती का अपना ही पहचान है तो ये किन भाबों में अच्छे फल देते हैं Let's discuss about this topic today My dear friends, देव गुरु ब्रेशपती सास्त्रों बोलता है कि जिस घर में रहते हैं उसी घर को नास कर देते हैं लेकिन असल में ऐसा नहीं होता है देव गुरु ब्रेशपती का काम क्या है? गुरु गुरु मेंज शिक्षा देना So देव गुरु ब्रेशपती अच्छे फल भी देते हैं और भाबनासक भी होते हैं और ये अत्याधिक सुभग्राव भी माने जाते हैं तो देव गुरु ब्रेशपती का किसकी साथ मित्रता है? किसकी साथ सत्रूता है? तो डेफिनेटली देव गुरु ब्रेशपती का हर एक देवता के साथ मित्रता है जैसे कि हमारे नभ ग्राश शिंख्ला में देव गुरु ब्रेश्पति का मित्रता मंगल देव के साथ है, मंगल देव के साथ है, चंदर देव के साथ है, सुरिय देव के साथ है देव गुरु ब्रेशपती बुद्ध देव के साथ सम रिलेशन है क्योंकि बुद्ध देव को ही कहा जाता है नारण का ओतार और ये बुद्ध देव तारा ब्रेशपती का पत्नी तारा का पुत्र और चंद्र का पुत्र है और देव गुरु ब्रेशपती के दयत्य गुरु जबकि देव गुरु ब्रेशपति राशी सोगलिए में करें चंदरूम हो किया राशी होत है जबकि ये सनी के राशी में नीच के होते हैं तो माई डियर फ्रेंड, now we are going to talk about वे इन वीच हाउस देव गुरु ब्रेश्पती हैड़ा नो एफ्रेक्ट कहां ये अच्छे फाल देते हैं तो माई डियर फ्रेंड, देव गुरु ब्रेश्पती सबसे अच्छा फाल देते हैं पंचम भाब में और नमम भाब में और देव गुरु ब्रेश्पती दीतिये और एकादस भाब में अच्छे फाल देते हैं अब आप ये भी कहिएगा कि देव गुरु ब्रेश्पती ज्ञान के कारक है, देव गुरु ब्रेश्पती का अपना घर तो भाग्ये कर अस्थान नमम घर है और द्वादस भाब का अस्थान है कहनेकार्द देव गुरुब्रेशपती रिप्रेजेंट करता है धनुर राशी को नबम राशी जो करते हैं और द्वादस राशी जो की मीन राशी को रिप्रेजेंट करते हैं तो यो बार्वु भाब में भी बली होना चाहिए और नबम भाब में भी बली होना चाहिए लेकिन ऐसे नहीं है माई डियर फ्रेंड देव गुरु ब्रेश्पती जब भी भी अच्छे परिनाम देते हैं धन की भाब में दितिये भाब में अच्छे परिनाम देते हैं क्योंकि दितिये भाब बानी का भाब है और जब भी भी गुरु अच्छे बानी देता है अच्छे सिक्षा देता है ताकि उसका सिश्य का अच्छा बानी हो शके देव गुरुब्रेश्पती सबसे अच्छे होते हैं पंचम भाब में क्योंकि पंचम भाब सिक्षा का भाब है पंचम भाब संतान का भाब है पंचम भाब पुनरजन का भाब है इसलिए पंचम भाब में देव गुरु ब्रेश्पती अच्छे फल देते हैं और देव गुरु ब्रेश्पती भाग्य अस्थान में भी अच्छे फल देते हैं जैसे कि नबम भाब में देव गुरु ब्रेश्पती अच्छे फल देते हैं क्योंकि नबम भाब को ही हम लोग कहते हैं धर्म का भाब, पिता का घर भी कहते हैं, तो पिता से जब भी भी गुरु अच्छे शिक्षा ही देते हैं क्योंकि उनसे मिलके रहिए, अच्छे किजिए, और देव गुरु बिरेश्पती लाव के भाब में भी गुरु का काम क्या है लाव देना ज्न देना तो देव गुरु ब्रेस्पती सब से अच्छे भाव है दितिये बाव पन्चम भाव नवम भाव और एकदस भाव अब रहा सास्तुरों के मुताबिक परासर रिशी का मुताबिक क्या कहा गाया है कि देव गुरु ब्रेश्पती प्रथम भाब में उच्छे के होते हुए भी, सास्तर कहते हैं परा सिर्फ रिशी जो लिख गए हैं कि जन्मना राम बने दुखा, कहने का अर्थ जन्म हुआ राम को ब्रेश्पती करकराशी में उच्छे होते हुए भी देव गुरु ब्रेश्पती करकराशी में उच्छे के था, फिर भी राम को बनबास जाना पड़ा, राम को पत्नी त्याग निक पड़ी, राम को पुत्र शे बिरोध हो गया, तो देव गुरु ब्रेश्पती इवेन इव करकराशी में उच्छे होते हुए प्रतम भाब में अच्छे फल नहीं दियें, जबकि प्रतम भाब क्या है, तन का है, मेंस बोडी का है, स्ट्रॉक्चर का है, तो इवेन ही प्रतम भाब में करकरासी में उच्छ होते हुए भी जो परासर रिश्री ने स्लोक बनाया है, कि जन्मन आरामे बनी दुखा, जन्मने ही बक्त में राम दुख हो गया, अब वो इश्य करके तिर्तिय भाब में देव गुरू, बिरस्पती, दुर्योधन का था, तिर्तिय दुर्योधन हता, परासर रिश्री का स्लोक है, तिर्तिय दुर्योधन हता, कहने का आर्थ, तिर्तिय भाब होता है, छोटे भाई बहनों का प्राकम का इस्ट्रेंध का जो कि तिर्थ भाव से सारी ग्रह देखते हैं सत्रम भाव डायरेक्ट भागी अस्थाना में देखते हैं तो तिर्थिये भाव में दुर्यो ध्रन का बिरस्पति उच्छ होने के बाबा जूद भी स tirar भाय तो था लेकिन उच्छ होने के बाद भी हत भाय मर गया जो देव ग्रु बिरस्पति तिर्तिए दुर्योदन हता कहने का आर्थ तिर्तिए भाब में भी अच्छे फल नहीं देते वही पर परासर रिषी का तिस्रा सलोग है चतुरत हे पन्डबब रश्टा अब देखे करकराशी में उच होने पर भी देव गुरु ब्रेश्पती चतुरत भाब में जहां पर माता घर मकान पे देव गुरु ब्रेश्पती उच के थे जबकि माता घर मकान पंडबों को मिला नहीं मिला माता तो थी घर और मकान में लफड़ा हो गया सो देव गुरु ब्रेशपती चतूर्थे पंडब भरस्ट मीन्स देखे कितना अच्छा सलोक बनाया चतूर्थ भाब में पंडब का ब्रेशपती उच्छ होने के बाबजूद भी चतूर्थे पंडब भरस्ट पंच पंडब भरस्ट ने सिर्फ एक द्रोपती से साधी किया था नाओ, I don't want to discuss a lot of thing regarding this topic वाई पंडब भरस्ट अब देखे कि उच्छे का अधी जो दान वीर बली राजा थे उनका भी उच्छSt पंडब भरस्त पंडब भरस्ट आजने में उच्छे का थे लेकिन सस्थे बामने व बली हता कहने का अर्थ बामन अफ्तार में विश्णु भगवान ने बली को जो इतना दानवीर को हत कर दिया कहने का अर्थ जमीन के विचे गाड़ दिया माई डियर फ्रेंड सब्तमे भरस्थ आचारा वही स्लोक कहा गया है सब्तमे भरस्थ आचारा क्योंकि सब्तंद रिष्टी से लगन भाब को देखते हैं सब्त में भरस्ट आचारा सब्त में क्या है पाटनर का घर है घर का घर है लाइफ पाटनर का घर है अपनी बीबी का घर है चाहे इस्पाउस का घर है चाहे हस्बिन का घर है उस भाबों में भी देव गुरु ब्रेश्पति अच्छे फल नहीं देते भरस्ट आचारा कभी- जो उनके साथ युद्ध करने आता था, उसका आदा सक्ती बाली के पास चला जाता था, इसलिए बाली से पराजित हो जाता था, बाली ने बारा बर्स तक रावन को पूछ में लपेट के बांगा, जो माई डियर फ्रेंड, अस्ट में बाली हंत्राचा, हंत्राचा कहने का आत क्या हुआ, बाली को इतना बल्बान था, फिर भी भगवान श्री राम, मिन्स नाराण का आवतार, मिन्स विश्नु का आवतार भी उनको छिप कर मारा, तो अस्थमभाव में ब्रसपति होने के कारण से, बाली हंत्राचा, मीन्स कभी कभी हम देखते हैं कुंडली में, अस्थमभाव में ब्रसपति होने के कारण, प्राय करकर लोग को ही मार देता है, Might be it's not possible, a lot of case लेकिन आप एक और case देख सकते हैं अब आप देखे कि नेपाल का राजा बिरेंदर बीर भिकरम सहादेभ जो की उनका कुन्ली देखे अस्टम भाब में बरेस पती है और अस्तम भाब में ब्रश्पति होने के ही कारण से उनका मिर्टु का अभी तक रहस्य ही रहा है। और उतना ही नहीं उनके चतुर्थ भाब में सनी राहु जिसे हम कहते हैं सरापीत यूग उबी हैं। तो अस्टम भाब में प्राय करकर मनुष्य को छिप कर ही मारा जाता है। दसम ब्रह्म का पाली ने कहने का अर्थ दसम भाब में ब्रह्म का पाली को भी भैरभ जी ने सर काटना पड़ा क्योंकि वो रोहनी से प्रेम हो गया था। तो मरिक शिडा में गया, आद्रा में जाके, आद्रा जो कि राहू काना चत्रबाना जाता है, रुद्र आवतार में जाके काट दिया गया, सर को काट दिया गया, तो माई डियर फ्रेंड, दसम भाब में भी विरेश्पति अच्छा फल नहीं देता है, जबकि दसम भाब में बहुत सारे ग्रा अच्छा फल देते हैं, जैसे कि सबसे अच्छा फल देते है राहू, जिसके दसमें दुनिया उसके बस नहीं, दसम भाब असल में है क्या, तो दसम भाब पिता का कर्म है, कर्म का अस्थान है, और कृष्ण जी नहीं कहा है, कर्म ही भाग्यस्या, कर्म ही धन है, सो कर्म करो, कर्म की भाब में सबसे अच्छे फल देते हैं राहू देव, राहू जिसके दसमें दुनिया उसके बसमें, देखें, डोनाल्ड ट्रम्प का राहू दस में है, महात्मा गांधी का राहू दस में है, मुहमद रफी का राहू दस में है, वीजय मालिया, सिदार्थ मालिया के राहू दस में है, और सारू खान की राहू दस में है, भी इ利ीर है उसके गीया है है, ईसके बाद सबस्झे पहल mixture itself, दुनिया, उसके बस में यौकरम्ति आपल करेंके दोर्टती हैं इसके बस में यौकर्च के बाद अच्छे फल देते हैं सुरिय जिसके दस में प्रसिद्धी उसके बस में उतना ही नहीं माइडियर फ्रेंड बुद्ध जो की नपुनसक ग्राह माना गया है बुद्ध बालक ग्राह माना गया है वो बुद्ध जिसके दस में बोधिक छमता उसके बस में धन उसके बस में, ज्यान उसके बस में, मंगल जिसके बस में, दस में, उसकी संपत्ती और हट उसके बस में, दंबु उसके बस में, लेकिन वही दसमभाब में चंद्र देव अच्छा फल नहीं देते हैं, वही दसमभाब में विरस्पती देव अच्छा फल नहीं देते हैं, के तु भी अच्छा यह अध्यात्मिक बना देते हैं दसंभाब में तो 12 से परासर रिशी का लास सुलोक है 12 से राबन मिर्थू कहने कार 12 भाब में राबन का 12 भाब में ब्रिश्पति होने से देखिए अहंकार से मिर्थू हो गया राबन जितना ग्यानी तो तृता यूग में कोई नहीं था 12 भाब में ही ब्रिश्पति होने के कारण से राबन की मिर्थू हो गई उतना ही नहीं माई डियर फ्रेंड भाग्यास्था नबं भाब में राबन का राहु देब था इस साद में ब्रेस्पति देव हानी करता है जबकि अत्यादिक सुभग्रा माने जाते हैं ब्रेषपति का अपना नग्चटर पुर्णवशू नचतर है और पुर्वभाध्रापत और विशाखा नचतर है लेकिन the रियल नचतर है पुर्णवशू नचतर है यही पुर्णवशू नचतर में भगवान श्री राम जन्मे हुए थी और माय देयर फेंड, तोड़ेश्पति देव आपा bell devices प्रेश्पति देवगा लेकिन संतान के भाब में जिसको ब्रेश्पती देव है उसको फुत्री ही होता है पहले और माई डियर फ्रेंड भाग्ये के अस्थान में भी देव गुरु ब्रेश्पती अच्छे फल देते हैं और उतना ही नहीं एकादस भाब में लाब के अस्थान में फल देते हैं औहीं भी देखा जाएं तो अंस देकर फिए कितना उन्ष में हो और वह इतना आपको बतांए यह ऑख को इन इक घ्यान से गर में हों दे सकता है तो दो और दो डे सकता है सकता वाणि का दो से कार्ण तो नहीं देंगा राम मात तो नहीं दे दा पंचम भाप सिच्छा और ग्यान का कारक है, सस्टम भाप केरियर का कारक है, इसमें तो नहीं देगा, सस्टम भाप पार्टनर का कारक है, इसमें भी नहीं देगा, सस्टम भाप मिर्तु का कारक है, उसमें भी नहीं देता है, नवम भाप में अच्छे फल देते हैं, दसम भा इस देभ गुर ब्रेश्पती अजव कि लिए देव बंग इस वीडियो और प्लिज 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 दो गेड तो अब्ड़ ओर सब्स्राइब श्र्स्वानिव उर कि अर्म्य कोषब घरे तुर्षब्ट से नौस्कार।